पूर्णिंग माई दियल सुड़ेंट आज एल्फा बीटा इल्यमिनेशन के बारे में एल्फा विलोपन के बारे में आपसे बात करूँगा और मैं यह नहीं कंपाउंड ले रहा हूं और यह कार्णिक होगी इसमें अगर मैं बात करूंग यह x है और यह कौन है X के साथ कोई carbon जुड़ा हुआ है इसको क्या बोलेंगे alpha carbon बोलना है और इसको क्या बोलेंगे beta carbon तो मैं कुछ पनी तरीके से आपको बताऊंगा जैसे previous lecture मैंने आपको कुछ बताया था इसे ही तो देखें जरा यह alpha carbon और यह कौन सा है beta carbon alpha carbon पर कौन जुड़ा हुआ है halogen और beta carbon पर कौन जुड़ा हुआ हाइट जन तो alpha carbon से halogen रड़ेगा और beta carbon से hydrogen रटेगा ऐसे alpha से halogen आटे बीटा से hydrogen रटे इसको बोलतेuses alpha beta elimination बोलेंगे तो alpha beta elimination का मतलब यह होता है अब सुनो अब क्या होता है एक आता है देखो base, क्या हुआ? Base, base के पास क्या है? Base के पास long pair है और base और electrofile में क्या फरक होता है? क्या difference होता है? Electrofile जो होता है, sorry nucleophile nucleophile और base में क्या difference होता है? Nucleophile सीधा करीना से, कार्वन से जाके जुड़ता है और जो base होता है वो hydrogen के साथ attach होता है ये basic फरक है तो देखो अब आएगा ये base और base इससे जुड़ने के लिए आएगा ये इसके पास आ रहा है base इससे जुड़ने के लिए और base इसके पास जैसे जुड़ने के लिए आएगा तो यह एक्स जो रहेगा इसके पास क्या है यहाँ पर यहाँ पर जो हाइड्रोजन है यह हाइड्रोजन इसको करेगा फॉन कर देगा इसको ये गुम रहा है BASE, महल्ले में गुम रहा है और गुम्ते गुम्ते इसके पास PON आएगा Kिसका Hydrogen का PON आएगा और Hydrogen का PON आएगा तो फिर क्या होगा Hydrogen का जैसे ही PON आएगा तो BASE जो है वो बुलेगा तुम ने बुलाया है और हम चले आए तो बेज दो रहेगा फिर क्या होगा आएगा और इसके पास हाइडरोजन के पास आएगा हाइडरोजन के पास आ रहा है और X के पास होंगे लॉन पेयर और X के पास जब लॉन पेयर होंगे तो इसके लॉन पेयर और इसके लॉन पेयर लला लॉन पेयर इसके मारेगा जापट इसलिए जापट बारेगा क्योंकि रिपल्शन हो रहा है जबरदस्ट तो बहुत बाग यहाँ से और यहाँ से एच बुलाना चाहता है अपने पास लेकिन यह आनी पाएगा और यह जो है यहाँ से रुक जाएगा बेज जो है यह और और यह जो एक्सेलिन के बीच में रिपल्शन के वज़े से वही पर रूख जाएगा और हाइड्रोजन इससे जुड़ना चाहता है तो हाइड्रोजन आप नहीं जुड़ पाएगा आप कोई दूसरा तरीका ढूड़ेगा बेस अब बेस कोई दूसरा तरीका ढूब रहा है अब देखो आप बेस क्या करता है अब बेस जो है अब एक कोई लूना उस प्यारा है साल यह लूना है बेस की ठीक है और यह लूना की स्रवारी है और इस पे बेस बैठा हुआ है गिया यहां कि आ बेश इस पे बैटा हुँआ है और बेश आप जुड़ने के लिए आ रहा है तो आ रहा है किस पे इस हिड्रोगी पे लेकिन होने लगेगा बेश की इलेक्टरों और एक्स की इलेक्टरों के पीच में रिपल्इशन इसके ललालोन और इसके लल्ला लॉन पेर, और इसके लल्ला लॉन पेर के बीज में होने लगेगा एगर अब वेज़िज़ जब इसके हैईड्रोजन Baby जोडेगा, और इसकी नहीं जुडे गा अब क्या करें बेस इस से जुड़ी नहीं पारा किस से हाइडरोजन से और जब तक बेस इस से हाइडरोजन से नहीं जुड़ेगा तब तक बात बनने वाली नहीं है अब क्या होगा अब क्या करें अब क्या करें अब सुनो अब इंटरेस्टिंग चीज ये है अब बेस के पा के मन जुड क्योंकि स्ताम ने बैठा हुआ है एक्स और इसके बीच में रिपल्शन होगा तो फिर भागना पड़ेगा तिर को थीग है फिर एक्स तिरको जो है जूते मारके बगाएगा तो इससे बैठर है कि तू पीछे से जाकर के अटेक मार और पीछे से जाकर के अब यह आटेक मारता है देखो अब यह पीछे से जा करके इस पे आटेक मारता है बेस पे इस हाइड्रोजन पे और जैसे इस पे हाइड्रोजन पर फिर जा करके पीछे से बैक साइड आटेक मारता है तो अब होने लगता है क्या अब होने लगीगा बच्चो सुनो यहां पर जैसी ज जुड़ता है तो अब इसकी जुड़ने की प्रोसेसिंग बताता हूं कैसे जुड़ेगा तो देखें तो यहां पर यह कैसे जुड़ेगा तो इस तरीके से जुड़ेगा देखो पीछे से जाकर के जुड़ रहा है अब पीछे से आ रहा है सा बेस बेस जो आ रहा है यहां से से जुडनेों के लिए बेस्तेगैं एक आडिक्ट आप जुडने के लिए आएगा तो अब होगा क्या अब सुनांieur क्या आ साथ इस बेश के साथ और इस बात का पता लगेगा किसको करीना को और करीना को जैसे ही इस कारवन को पता लगेगा कि इनके और इनके बीच में बांड बनने लगे हैं तो फिर क्या होगा अब सुनना क्या होगा यहां यह जो बांड है इस बांड के लेक्टरॉन को करीना लेक के बहाँत है ही, क्योंकि पता लग गया, उसको रिम के रिम के बीच में चलने लगा है चक्र, तो अब होगा क्या? ये करिना अपने बॉन्ड के लेट्रॉन को इदर फैंग देंगी, और इसको बॉन्ड के लेट्रॉन को जैसे इदर फैंगेगी, तो ये जो है, ये X अब सूचने लगएगा कि ये करीना जो है ये करीना पांस बॉन्ड बनाई नहीं सकती अभी और इंहीं ईक, दू, तीन, चार चार बॉन्ड बने पड़े हैं पांस बॉन्ड नहीं बनाईगी तो एक्स जो है यह बुलेगा कि मुझे अब तो electron ले करके भागने ही फढ़ेंगे और जैसे ही electron ले करके यहां से भागेगा तो भागने पर ऐसी कुछ state बनेगी सुनना कैसी बनेगी यह base और यह जो hydrogen है इसके बीच में आपन दिखाएंगे डेस डेस करके तो कि bond बन रहा है इनके वीच में और क्या होगा और यह होगा कि यहां पर यह जो bond है यह वाला bond यह break हो रहा है तो इसको दिखाएंगे डेस डेस करके bond formation हो रहा है और bond breaking हो रही है दोनों काम एक साथ होंगे और फिर उसके बाद क्या होगा उसके बाद सुनना यहां पर bond बन रहा है तो bond बन रहा है तो यहां पर डेस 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 करके दिखाएंगे ठीक है और फिर उसके बाद यह कारवन है इसके यह group चुरे होगे यहां से यह bond break हो रहा है तो यहां से यह bond break हो रहा है तो इसके और इसके बीच में बॉन्ड बन जाएंगे तो इसके और इसके बीच में बॉन्ड बन गए ठीक है और यहां का बॉन्ड टूट जाएगा तो बॉन्ड क्या कर दो अलग कर दो यह अलग हो गए यह बॉन्ड टूट गया और यहां पर क्या बन जाएगा एक बॉन्ड नया बन जाएगा ये तो एक बॉंड नया बन गिया और यहां पर ये बॉंड क्या हो जाएगा तूट जाएगा और तूट जाएगा तो X क्या हो जाएगा इलेक्रॉन लेकर के हट जाएगा एक्स पे जाएगा नेगेटिव चार्ज और ये क्या ऐलग हो जाएंगे ठीक है तो अब ये करिना से अलग होकर क्या एक्स नेगेटिव भार हो जाएगा इस तरह के से यहां पर क्या हो रहा है पूरी रियाक्षिन हो रही है फाइनल प्रोडेक्ट जो बनेगा वह बनेगा base और H जो है अलग हो जाएगे और यहां से जो बनेगी है L-kin बन गहीं क्या बन गहीं बच्छो L-kin बन गहीं तो इस तरहीरे के सा reaction होगी X negative जो है भार हो जाएगा तो reaction जो दिखेंगे अपर अगर मानों आपने ये लिया CS3, CS2 और यहां पर ले लिया क्या यहां पर आपने ले लिया X और बेस में जैसे सबोज L को ले लिया तो एक्जामपल क्या होगा यह यह एक्जामपल होगा क्या निकालोगे यहां से अलफा यहां से बीता अलफा से निकालोगे X को और यहां से क्या निकालोगे H को यह bond के electron इधार इसके electron इधार और यहां से बनेगा CS2 यह पुरा का पुरा base है इसको base बोलेंगे ठीक है यहां से बनेगा CS2 double bond CS2 और plus में क्या होगा HX तो इस तरीके से क्या होगा इलकीन का formation हो जाएगा चुकि इसमें alpha carbon से निकल रहा है X और beta से निकल रहा है H इसलिए इसका नाम क्या होगा alpha beta elimination और ये जो reaction है वो कौन सी है E2 reaction है इसमें दो molecule participant कर रहा है एक तो ये और एक base base की concentration पर रेट डिपेंड करेगी और इसकी rate डिपेंड करेगी concentration के ओपर इसलिए ये जो हो जाएगी bi-molecular हो जाएगी ठीक है और order base का 2 होगा और दो molecule participant कर रहे तो bi-molecular और E2 reaction इसका पर बोल देंगे इस तरीके से मैंने आपको कुछ interesting तरीके से E2 reaction को समझाया I hope आपको समझ वाए हुआ और मज़ा भी आए हुआ कुछ और इसी तरीके से फिर कुछ funny organic chemistry के साथ फिर से आपके सामने आऊँगा कुछ funny interesting video लेकर के और तब तक के लिए thank you so much और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले thank you so much